majedar chutkule.
बॉयफ्रेंड, डार्लिंग तुम्हारे घर वाले इतनी आसानी से कैसे मान गए शादी के लिए? गर्लफ्रेंड, कुछ नहीं बस एक आंसर का जवाब दिया तुरंत मान गए। बॉयफ्रेंड, ऐसा क्या पूछा घर वालों ने? गर्लफ्रेंड, पूछा कि लड़का क्या कर रहा है, मैंने कहा पेट में लात मार रहा है, बस मान गए।
<laughs> No, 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 no.
बाप बेटे ने मिलकर बड़ी मुश्किल से सास बहू का झगड़ा शांत करवाया। तभी बच्चे ने नानी को आते देखा और चिल्लाया, तीसरी लहर आ गई, तीसरी लहर आ गई। टीचर, तुम कल स्कूल क्यों नहीं आए थे? लड़का, जी वो कल मेरे घर में पूजा थी। टीचर, तो परसों क्यों नहीं आए थे? लड़का, जी परसों मेरे घर प्रिया थी। अध्यापक, बच्चों कौन मुझे कोई ऐसा वाक्य बनाकर बताएगा जिसमें हिंदी, उर्दू, पंजाबी तथा अंग्रेजी का उपयोग हो? गोलू, मास्टर जी मैं। अध्यापक, शाबाश गोलू, बताओ क्या वाक्य बनाया? गोलू, सर इश्क दी गली विच नो एंट्री। अध्यापक, अच्छा बच्चों यह बताओ कि आप सब बड़े होकर क्या बनना चाहते हो? गोलू सबसे पहले तुम बताओ। गोलू, मैडम मैं तो बड़ा होकर डॉक्टर ही बनूँगा। फिर मेरे पास एक महल जैसा घर होगा, लंबी वाली महँगी गाड़ी होगी, ढेर सारे नौकर चाकर होंगे और कहीं बाहर घूमने भी जाऊँगा तो हवाई जहाज़ में जाऊँगा और सबसे अच्छे फाइव स्टार होटल में ही रुकूँगा। अध्यापक, अरे गोलू इतना कुछ बताने को नहीं कहा था, सिर्फ एक लाइन में जवाब मांगा था। अध्यापक, अच्छा रेनू तुम बताओ तुम क्या बनोगी? रेनू, मैडम गोलू की पत्नी। पप्पू, पापा जल्दी नीचे चलो, मेरी क्लास टीचर आपसे मिलने आई है। संता, अरे तो उनको अंदर बुलाओ। पप्पू, बुला लिया। संता, अरे तो उनको चाय के लिए पूछा या नहीं? पप्पू, मैंने पूछा वो बोली नहीं बनानी आती, मुझे ही बना के पिलानी पड़ी। एक बार क्लास में मैडम ने बच्चों से एक सवाल पूछा, मैडम तुम सब में से सबसे बहादुर कौन है बच्चों? मैडम का सवाल सुन के सारे बच्चों ने हाथ उठा दिए। यह देख मैडम ने एक और सवाल पूछा, मैडम अच्छा बताओ अगर तुम्हारे स्कूल के सामने कोई बम रख दे तो तुम क्या करोगे? मैडम का सवाल सुन पप्पू ने हाथ उठाया और बोला, पप्पू, मैडम जी एक दो मिनट देखेंगे और कोई ले जाता है तो ठीक है, नहीं तो स्टाफ रूम में रख देंगे।